जम्मू कश्मीर में कॉंग्रेस एवं नेशनल कॉंफरेंस के मद्दे हुए गठबंदर पर मुख्यमंतरी डॉक्टर मोहन यादो ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा कि फारुक अब्दुला और कॉंग्रेस का एक साथ आना इसोर इशारा करता है कि कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस के घोषड़ा पत्र के अनुसार अलग जहंडे के वादे का समर्थन करती है उन्होंने कहा कि बड़े दुर्भागे के साथ कहना पड़ रहा है कि कॉंग्रेस केवल वोट वेंक के लिए मिलकर देश में आरा जगता फैलाना चाहती है जम्मु कश्मीर के बीच में विवाजन का कारे कॉंग्रेस ने किया और उसमें नेशनल कॉंफरेंस की बड़ी भूमिका रही कॉंग्रेस अधियक्ष मलिकार जुन खड़गे जी से पूछना चाहता हूँ कि ऐसी क्या मजबूरी है जो कॉंग्रेस ने नेशनल कॉंफरेंस के साथ खड़े होने पर मजबूर रहा है जम्मू कश्मीर चुनाओं में फारुक अबदुल्ला और कांग्रेस पार्टी का आपस में मिलकर के चुनाओं लड़ना यह अपने आप में इस बात के लिए इंगित करता है कि क्या कांग्रेस नेशनल कांफरेंस के खड़े का समर्थन करती है क्या कि फिर धारा 370 और 30 से कुल वापस कस्मीर के इंटल आने चाहती है किवल वोड़ बेंग के लिए नेशनल कांफरेंस को साथ जोड़ करके कस्मीर के बदले देश में अरजकता पिदा करना चाहती है पुना पाकिस्तान से वारता का लाप करना चाहती है करता हूं कि कांग्रेस को उस सारी बातों को याद करना चाहिए जिन से कारण से कस्मीर के अंदर अब तक 40,000 से जादा लोगों के हत्याएं हुई है कस्मीर आज एक अलग दोर में पहुचा है पूरे देश के साथ कदम से कदम मिला के चलना चाहता है लेकिन कांग्रेस केवल वोड बेंग की राजनीती के कारण से दली तो, गूर्जर, बकरवाल, पहड़ियों के आरक्षन को समाप्त कराना चाहती है संकराचारी परवत को तक 30,000 को कोहे मारन नाम से जाने जाएंगे कि कांग्रेस की ये इच्छा है कांग्रेस की बड़ी भूमे क्या थी मैं उम्मिद करता हूँ कि आज कश्मीर का जो बडलता दोर है से बडलते दोर में कांग्रेस फिर उस अराजक तत्वों के साथ मिल रही है इसका जवाब राखुल गांदी को देना चाहिए मैं उम्मिद करता हूँ कि चुनाओ की राजनिती में दलो की अपनी सीमा भले हो सकती है लेकिन राष्टी मुद्वे पर कांग्रेस को विचार करना चाहिए मैं अपनी ओर से एक बार फिर कांग्रेस के राष्टी अध्यक्ष मलिकार अप्रुन खड़गे इचार करें कि उनको नैस्नल पर्म्टरेस के साथ कहड़े होने के कौन से मजबूरी थी उसका जवाब